हेलो किड्स, इस वीडियो में हम कुछ वर्बल और नॉन वर्बल रीजनिंग के एग्जाम्पल्स पढ़ेंगे, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट पार्ट है सीरीज़ कंप्लीशन। यहाँ पर कुछ सीरीज़ दी गई हैं, कुछ पैटर्न दिए गए हैं, तो हमें उसके बाद बताना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट का पिक्चर नेक्स्ट आएगा। जैसे कि हम फर्स्ट क्वेश्चन करके देखते हैं। यहाँ पर क्या है, टेलीफोन, बाइक, पोटैटो, फिर टेलीफोन, बाइक, फिर क्या आएगा यहाँ पर, पोटैटो आएगा। तो इस तरह से हम इस सीरीज़ को कंप्लीट कर सकते हैं। इसी तरह से एक और क्वेश्चन हम करके देखते हैं। जैसे यहाँ पर है ट्री, फिर ये बियर, फिर ट्री, फिर बियर, फिर ट्री, फिर ये बियर आएगा। इसी तरह से यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हम करके देखते हैं। इसमें बच्चों एक डॉग, फिर एक रैट, फिर एक डॉग, फिर एक रैट, फिर एक डॉग, तो यहाँ पर क्या आएगा, रैट आएगा। तो इस तरह से हम इन सीरीज़ को, पैटर्न को आइडेंटिफाई करते हैं कि किस चीज़ के बाद क्या, कब रिपीट हो रही है वो दूसरी चीज़, तो उसके बाद हम इस तरह से इन सीरीज़ को पूरा करते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट वर्कशीट में देखते हैं। यहाँ पर हमें observe the given series and write what comes next. यहाँ पर जो सीरीज़ दी हुई है उसको हमें देखना है ध्यान से और उसमें नेक्स्ट नंबर क्या आएगा वो हमें बताना है। तो बच्चों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर Z Y X W V, मतलब ए बी सी डी उल्टी चल रही हैं, लास्ट अल्फ़ाबेट से स्टार्ट होकर शुरू की तरफ चल रही है। तो वी से पहले क्या आता है बच्चों, जेड से पहले वाई आता है, वाई से पहले एक्स आता है, एक्स से पहले डब्लू आता है, डब्लू से पहले वी आता है और वी से पहले क्या आता है, यू. तो हमें यहाँ पर क्या लिखना होगा, यू. इस तरह से हमें सीरीज़ को ऑब्जर्व करना होता है कि उसमें क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है। जैसे अब हम एक और एग्जांपल करते हैं। जैसे यहाँ पर क्या है, बी से नेक्स्ट अल्फ़ाबेट सी, उसके बाद लिखा हुआ है, बी के बाद सी आता है, सी के बाद डी आता है, डी के बाद ई, ई के बाद एफ और एफ के बाद क्या आएगा, जी। इस तरह से हम इन सीरीज़ को कंप्लीट करते हैं। इसी तरह से हम क्वेश्चन नंबर थ्री को करते हैं। जैसे कि एल, एल के बाद क्या आता है, एम, एम के बाद एन, एन के बाद ओ, ओ के बाद पी, पी के बाद क्या आएगा बच्चों, क्यू। इसी तरह से हमें बाकी की सीरीज़ को भी पढ़ना है, पढ़ के ऑब्जर्व करना है कि क्या आएगा किसके बाद। किसी में डिक्रीज़ हो रहा है पैटर्न, उल्टी ए बी सी डी चल रही है, किसी में सीधी ए बी सी डी चल रही है। इस तरह से उस सीरीज़ को ऑब्जर्व करके कि क्या पैटर्न फॉलो किया गया उस सीरीज़ में, हमें उसके फिल इन the blanks को फिल करना होता है।